ग्रांड एशियन न्यूज़ चैनल में सबसे पहले यूनुस दानियालपुरी का सलाम कबूल फरमाइए।
नमस्कार।
आज एक बार फिर हम काव्य धारा के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से
जी।
अपनी मौजूदगी दर्ज कराने में बहुत हद तक सफल हुए हैं। आज हमारे बीच शहर की बहुत ही जानी मानी कवित्री, जिन की रचनाओं से अक्सर कोरबावासी काफ़ी ज़्यादा आनंद लेते रहे हैं, आपका नाम मैडम लता चंद्रा। आप बालकों से ही आपने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की है।
जी।
तो मैं मैडम सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या आपकी पैदावार कोरबा की है या आप कोरबा से बाहर से आई हैं? ज़रा शॉर्ट में मेरे को बताइएगा।
नहीं, हाँ, इसके बारे में शॉर्ट में मैं बताना चाहूँगी। मेरी जो पैदावार है, परवरिश है, वो ब्रजराज नगर संबलपुर उड़ीसा में हुई है और मेरी दसवीं तक की शिक्षा वहीं हुई है।
जी। जी।
और उसके बाद सन उन्नीस सौ तिरासी में मेरी शादी हो गई। उस समय मैं सोलह साल की थी। और उसके बाद आ, मेरी शादी यहाँ मैं बालको शादी होकर आई। फिर यहाँ से मैंने फिर भी शिक्षा का जो शिक्षा की जो यात्रा है मैंने दस साल बाद फिर से स्टार्ट किया।
अच्छा, ये मुझे सुनने में ये मिला है कि आप पीएचडी वगैरह कर रही हैं या कर रही थी, उसके बारे में थोड़ा सा मेरे को आधी मिनट में बताएं।
एटी जी। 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 जी, तो मैंने वही दस साल बाद मैं मैंने बारहवीं की परीक्षा दिलाई। उसके बाद बीए ट्रिपल एमए मैंने हिंदी में, समाजशास्त्र में, शिक्षा शास्त्र में एमए किया है। उसके बाद डीएड भी किया और बाद में मुझे लगा पीएचडी करना चाहिए, तो जगदलपुर से मैंने कंपटीशन एग्ज़ाम दिलाया था।
जी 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 जी।
उसमें मेरा हो भी गया। मैंने कोर्स वर्क भी किया और छः मतलब छः महीना रह के वहाँ मैंने पूरी पढ़ाई की और मेरी थीसिस भी पूरा तैयार है, लेकिन सिर्फ मेरे स्वास्थ्य के कारण और दूरी के कारण मैं वहाँ नहीं जमा जा पाई और थीसिस जमा नहीं कर पाई, इसलिए हाँ जी, नहीं कर पाई मैं।
अच्छा, यानी आप पीएचडी अभी तक नहीं कर पाई हैं और लगातार दस साल से आप कोशिश करती चली आ रही।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, हमारी दुआ है और हमारी दिली तमन्ना है कि आप जल्द से जल्द पीएचडी की डिग्री हासिल कर लें और हमारे साहित्य बिरादरी में एक और पीएचडी डिग्री धारक आ जाएँ तो बड़ी खुशी की बात होगी।
जी। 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 जी।
बहरहाल मैं समय को आ, हमारे पास समय की बहुत कमी की वजह कर बहुत आ, कम शब्दों में चंद बातों को आपसे जानना और आपसे आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा कि आप लिखने का शौक़ जो है कब से आपके अंदर पैदा हुआ?
जी। जी। हम्म हम्म। जी जी। जी। ये सन 2005 में वैसे तो बचपन से ही मैं स्कूल में कल्चरल कल्चरल एक्टिविटीज़ में भाग लेती थी और मुझे इन सब चीज़ों में दिलचस्पी रहती थी। इस कारण गाने वाने का भी मुझे शौक़ था।
जी।
लेकिन सन 2005 में अ, मुझे लगा कि कुछ कवियत्रियाँ बालकों में मतलब आ, एक दूसरे को देखकर सबने लिखना स्टार्ट किया तो जी हाँ हाँ तो मुझे भी लगा कि मेरे में शायद ये टैलेंट है, मैं भी कोशिश करूँ तो शायद कुछ कर पाती।
जी हाँ जी काफ़ी कवित्रियाँ वहाँ बालकों ने पैदा किया है। मैं समझता हूँ कि आठ दस कवित्रियाँ जी जी
तो मैंने कोशिश की और मैं इसमें सफल भी हुई। और साहित्य भवन जब से यहाँ खुला है, जब से जुड़े हैं लोग, तब से मैं भी जुड़ी हूँ।
जी जी।
और इसलिए आज कविता करके, लिख कर और प्रस्तुत करके मुझे अच्छा लगता है, मुझे मानसिक संतुष्टि मिलती है।
बड़ी खुशी की बात है। तो मैं ये चाहूँगा कि आप अपनी पसंद की रचनाएँ छोटी छोटी रचनाएँ एक दो तीन समय के की मजबूरी है वरना हम तो बहुत कुछ हम लोग सुनते।
जी। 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 तो मैं सबसे पहले तो एक मुक्तक सुनाना चाहूँगी, चार चार लाइन से मैं जोड़ना चाहूँगी।
सुनाइए स्वागत। स्वागत है।
देश के लिए एक मुक्तक। फूल खिलने लगे हैं चमन के लिए, खुशबू आने लगी है अमन के लिए, बांध कर के कफन चल पड़े जंग में, हम जिएंगे मरेंगे वतन के लिए, हम जिएंगे मरेंगे वतन के लिए।
आ, क्या बात है। क्या बात है। बहुत अच्छे बहुत अच्छे वाह।
अब चार लाइन बुजुर्गों के लिए।
हाँ इरशाद इरशाद।
जहाँ पर भी बुजुर्गों का मान सम्मान होता है, वहाँ इंसान के ही रूप में भगवान होता है।
क्या बात है। क्या बात है वाह।
न भूलो संस्कृति अपनी विरासत में मिली है जो, जहाँ में आज भी अपने वतन का नाम होता है।
आ, क्या बात है वाह नाम होता है।
अब चार लाइन बारिश का मौसम चल रहा है उसके लिए।
हाजी क्या कहने हैं स्वागत है।
जब भी पानी झमाझम बरसता है, संग उसके ये बादल गरजता है, इन दोनों की अटखेलियाँ देख कर, इन दोनों की अटखेलियाँ देख कर, तेरी यादों में ये मन बहकता है।
क्या आ, क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब।
और अगर समय हो तो एक मुक्तक और।
हाँ, स्वागत है।
न, अब नारी हूँ तो नारी के लिए लिखना ज़रूरी है, तो ये भ्रूण जो कह रही है उसके लिए मैं कविता के माध्यम रच इसके माध्यम से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इरशाद इरशाद।
मैं ही जननी सृष्टि की हूँ, मैं धरा की शान हूँ, घर तो क्या सारे जहाँ का मैं ही तो अभिमान हूँ।
हाँ बहुत खूब, बहुत खूब,
मैं ही कन्या पल रही हूँ भ्रूण बन कर गर्भ में, मुझसे है संसार सारा मैं ही इसकी खान हूँ।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
मैं ही नारी मैं नहीं अबला मुझे यह ज्ञान है, क्या है मेरी सीमा रेखा ये मुझे भी ध्यान है।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
आज ईश्वर ने मुझे सद्ज्ञान का गहना दिया, इसलिए इस देश में नारी का इतना मान है, नारी का इतना मान है।
वाह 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 वाह, बहुत बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत खूब। आपने काफ़ी कम समय में बड़ी प्यारी प्यारी रचना छोटे छोटे शक्ल में और एक एक अंदाज में, हर मौसम का, हर विचार का, हर स्टेज का, हर उम्र का ध्यान रखते हुए आपने आ, हमें और हमारे सारे सामईन को काफ़ी ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ कराया।
जी। जी।
इसके लिए हम आपके शुक्रगुजार ही नहीं बल्कि हम उम्मीद करते हैं कि फिर आप तकलीफ़ गवारा करेंगे, किसी और एपिसोड में आप इस स्टूडियो में आएंगी और अपनी और ख़ूबसूरत रचनाओं से हम सारे सामईन को नवाजेंगे।
जी। जी।
इसी के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
नमस्कार।